नमस्कार किसान भाइयों, देसी Murgi palan में आप सभी का स्वागत है। आज हम न्यूट्रिशियस फीड हाइड्रोपोनिक के बारे में बात करेंगे। देसी Murgi palan करते समय अक्सर हम बात करते हैं कि देसी मुर्गियों के ऊपर फीड का खर्च कैसे कम हो। जब हमारी मुर्गियां आधा किलो के ऊपर वजन हो जाता है तो हमें हमारे मुर्गियों के लिए फीड की जगह अल्टरनेटिव फीड सोर्सेस देखने बहुत ही ज़रूरी है, ताकि हम हमारे मुर्गियों के ऊपर जो फीडिंग का खर्च हो रहा है वह हम कम कर सके। और आज भी हमने देखा है कि अक्सर मार्केट में फीड के रेट जो है कंटिन्यूअसली रेट बढ़ते रहते हैं। इस कारण देसी Murgi palan जो किसान भाई कर रहे हैं उनके ऊपर फाइनेंशियल लोड आता है। तो फीडिंग का खर्च कम करने के लिए हमें अल्टरनेटिव फीड जो है वह देखने ज़रूरी है और इसीलिए आज हम न्यूट्रिशियस हाइड्रोपोनिक फीड के बारे में बात करेंगे। जब भी हमारी देसी मुर्गियां आधा किलो के ऊपर वेट हो जाता है उस समय से हम देसी मुर्गियों के लिए बहुत सारे अल्टरनेटिव फीड है, जिनमें हाइड्रोपोनिक है, जिसमें ग्रीन ग्रास है, जिसमें वेस्ट Material है, इस तरह के फीड हम दे सकते हैं। तो आज हम देखेंगे कि हमारे घर पर ही हम हाइड्रोपोनिक फीड किस तरह बना सकते हैं और वह बनाकर हमारे मुर्गियों में देने से क्या-क्या लाभ हमारे मुर्गियों को होता है, किस तरह वेट गेन होता है और सबसे इम्पोर्टेंट जो है हमारे फीड का खर्च जो है देसी मुर्गियों के ऊपर का वो कैसे कम होता है। तो हम शुरुआत में देखते हैं कि हाइड्रोपोनिक फीड किस तरह से बनाना है। आप सभी के घर में मक्का जो है वह अवेलेबल होता है और मक्के से ही हमें यह हाइड्रोपोनिक फीड बनाना है। सबसे पहले तो हमें एक के जी मक्का लेना है और एक के जी मक्के से हम आठ से दस किलो हाइड्रोपोनिक जो है वह बना सकते हैं और ये एक बहुत अच्छी क्वांटिटी हमें एक किलो मक्के से मिलती है। बाकी प्रोसीजर जो है वो पूरा हमें घर पे ही करना है। वीडियो में आप देख रहे हैं कि किस तरह का एकदम अच्छे टाइप का हाइड्रोपोनिक जो है हमने हमारे फार्म पर बनाया है और हमारे मुर्गियों को जो है सफलतापूर्वक हम यह खिला भी रहे हैं। तो बनाने का विधि हम देखते हैं। सबसे पहले हमें एक किलो मक्का लेना है। एक किलो मक्का जो है हमें बारह घंटे तक पानी में भिगो के रखना है और बारह घंटे के बाद हमें भिगोया हुआ जो मक्का है वह हमें एक कॉटन के कपड़े में लपेट कर रखना है। वह भी हमें बारह घंटे के लिए रखना है। बारह घंटे के बाद हमें चेक करना है कि मक्के को स्प्राउट निकल आया है क्या। अगर स्प्राउट निकल आए हैं तो हमें कॉटन के कपड़े से मक्का निकाल लेना है। स्प्राउट निकल कर नहीं आए हैं तो अगले छः घंटे या बारह घंटे तक और आप उस कॉटन के कपड़े में मक्का जो है लपेट के रख सकते हैं और उसके ऊपर हमें पानी मारते रहना है ताकि मक्के को जो है स्प्राउटिंग होनी ज़रूरी है।
तो इस तरह 24 घंटे के बाद जब मक्के को स्प्राउटिंग आ जाएगी तो आपको अभी यहाँ पर ट्रे दिख रहा है, जिस ट्रे में हमने हाइड्रोपोनिक ग्रो किया है। इस तरह का ट्रे आपको लेना है और ये ट्रे के दो कॉर्नर में हमें छोटे होल करने हैं ताकि ट्रे के अंदर जब हम पानी स्प्रेड करेंगे तो स्प्रिंकल करेंगे तो वह पानी वो होल से निकल के जाना चाहिए। तो इस ट्रे में हमें तकरीबन एक किलो मक्का इजीली इस ट्रे में बैठ जाता है। तो इवनली हमें इस ट्रे में वह मक्का जो है स्प्राउटेड वह रखना है और इसको हमें कंटिन्यूसली पानी जो है स्प्रिंकल करते रहना ज़रूरी है। आपके पास अगर छोटा फॉगर सिस्टम होगा तो उसके नीचे आप यह रख रख सकते हैं और आधे आधे घंटे में जो है फॉगर सिस्टम आप शुरू कर सकते हैं या अपने हाथ से भी आधे आधे घंटे से पानी इसके ऊपर छिड़कते रहिए ताकि जो स्प्राउटेड मक्का हमने ट्रे में रखा है वह धीरे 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 आपको ग्रो होता दिखाई देगा। और अभी ट्रे में जो आपको हाइड्रोपोनिक दिख रहा है यह तकरीबन एक फीट से डेढ़ फीट की हाइट का आपको ग्रो होता हुआ दिखाई देगा। इस तरह तकरीबन आठ से दस दिनों में आपको यह हाइड्रोपोनिक जो है पूरी तरह ग्रो हुआ दिखाई देगा। और इसके बाद जो है आप यह आपकी जो देशी मुर्गियाँ है उनको खिला सकते हैं। और इसके बाद हमें यह देखना ज़रूरी है कि यह खिलाकर हमारे मुर्गियों को क्या फ़ायदा होगा। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि देसी मुर्गियों में बहुत बार पानी जो है हमें बहुत बार देना नहीं होता, पानी मुर्गियाँ कम पीती है। तो हाइड्रोपोनिक में सबसे ज़्यादा जो मात्रा है वह पानी की है। तो इस फीड से मुर्गियों को पानी जो है रेडीली अवेलेबल होता है। और ख़ास करके दोपहर के टाइम में अगर हम हाइड्रोपोनिक देते हैं तो दोपहर में आपको पता है कि गर्मी वैसे भी बड़ी रहती है और इस वजह से हमारे शेड का टेम्परेचर ज़्यादा रहता है। तो ऐसे समय में ऐसा कूल फीड अगर हमारे मुर्गियों को मिलता है तो एक पानी की अवेलेबिलिटी भी होती है और इससे जो बाकी बातें हमें हमारी मुर्गियों को मिलने वाली है वो भी प्रॉफिटेबल होती है। हाइड्रोपोनिक फीड में पानी के साथ दूसरी जो इम्पोर्टेंट बात रहती है वह है इसमें प्रोटीन की मात्रा है, वह भी अच्छी खासी पाई जाती है। ड्राई मैटर बेसिस पे हम अगर देखते हैं तो तकरीबन 20 से 22 प्रतिशत तक प्रोटीन हमें इस हाइड्रोपोनिक फीड में मिलता है। उसी तरह हाइड्रोपोनिक फीड में सबसे इम्पोर्टेंट जो बात है तो हमारे देसी मुर्गियों के लिए जो है विटामिन्स बहुत सारे इस हाइड्रोपोनिक फीड से अवेलेबल होते हैं। हम देखते हैं कि एक दिन के चूज़ों से लेकर बड़ी मुर्गियों को हम मल्टीविटामिन सिरप जो है वह मेडिकल से ला कर देते हैं ताकि हमारे मुर्गियों की सेहत अच्छी बनी रहे। और हम यहाँ पे देख रहे हैं कि हमारे हाइड्रोपोनिक फीड से ही अगर हमें मल्टीविटामिन मिल रहे हैं तो यह एक बहुत अच्छी बात है। और प्रोटीन से भी हमें पता है कि मुर्गियों की ग्रोथ जो है वह अच्छी होती है। इसकी देने की मात्रा जो है तो एक मुर्गी को हम तकरीबन 50 ग्राम से लेकर 100 ग्राम तक यह हाइड्रोपोनिक फीड दे सकते हैं। यह एक अल्टरनेटिव सोर्स है, मैंने आपको पहले ही बताया है। इससे यह होगा कि दिन भर में हम जो फीड हमारे देसी मुर्गियों को दे रहे हैं उसकी मात्रा हम कर सकते हैं और इससे हमारा फीडिंग का जो खर्च है वह भी बच जाता है।
हाइड्रोपोनिक जो है मैंने पहले ही आपको बताया है कि जब हमारे मुर्गियों का वज़न आधा किलो के ऊपर हो जाता है तो उसी समय से हमें यह शुरू करना ज़रूरी है। छोटे चिक्स में अगर हम ये देते हैं तो डायरिया वगैरह लगने के चांसेस है और वेस्टेज ज़्यादा होने के चांसेस रहते हैं। तो सभी किसान भाई ये ध्यान रखें कि अगर हाइड्रोपोनिक फीड खिलाना है तो हमारी मुर्गियाँ जब आधा किलो के ऊपर वेट हो जाता है तो उसके बाद ही ज़्यादा करके आप ये शुरू करें। मुझे लगता है सभी किसान भाइयों को हमारे यह हाइड्रोपोनिक जो हमने बनाने का तरीका भी आपको बताया हुआ है और किस तरह से देशी मुर्गियों में खिलाना है यह भी हमने बताया हुआ है। तो आप अपने फार्म पर बिल्कुल हाइड्रोपोनिक फीड जो है तैयार करने की कोशिश कीजिए और अपनी देसी मुर्गियों को खिलाइए। उससे क्या फ़ायदा हो रहा है, कुछ तकलीफ़ है वो भी हमें आप बता सकते हैं, मैसेज हमें कर सकते हैं ताकि हम उसके ऊपर आपको सेटिस्फैक्टरी उत्तर दे सके। तो फिर से मैं सभी किसान भाइयों को जो है निवेदन करता हूँ कि वह हाइड्रोपोनिक फीड जो है अपने फार्म पर बनाए, अपने मुर्गियों को खिलाए, अपने फीडिंग का खर्च कम करे और देसी Poultry farming में ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाए। तो आज हम यहीं पे रुकते हैं। आप सभी का धन्यवाद।